नमस्कार, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे पुस्तक संस्कृति के बारे में। महात्मा गांधी ने कहा है कि पुस्तकों का मूल्य रत्नों से भी अधिक है, क्योंकि पुस्तकें अंतःकरण को उज्जवल करती है। जी हाँ, राष्ट्रीय पुस्तक न्यास भारत यानी एनबीटी और भाषा विभाग द्वारा 25 से 3 अप्रैल तक शिमला के गेटी थिएटर में आयोजित साहित्यिक कार्यक्रमों और पुस्तक मेला में उमड़ी पाठकों की भीड़ ने ये साबित कर दिया कि पुस्तक संस्कृति जो है आज के इंटरनेट के ज़माने में भी जीवित है। इस भव्य आयोजन में एक साहित्यिक कार्यक्रम में हिमाचल के लोक साहित्य पर शोध पत्र पढ़ने का मुझे भी मौका मिला, जिसके लिए आदरणीय ललित मंडोरा जी और उनकी पूरी टीम का बहुत बहुत आभार। इंटरनेट और सोशल मीडिया पुस्तक का विकल्प कभी नहीं हो सकते, क्योंकि जो आनंद की अनुभूति हाथ में पुस्तक लेकर पढ़ने में होती है ना, वो ई बुक पढ़ने में कहाँ। वर्तमान संदर्भ की अगर बात की जाए तो अभिभावक वर्ग की ये नैतिक ज़िम्मेदारी है कि वे अपने बच्चों को पुस्तक संस्कृति की ओर मोड़ें, उन्हें प्रेरित करें कि अपने जन्मदिन या किसी भी अवसर पर अपने मित्रों को पुस्तकें ज़रूर भेंट करें। आप स्वयं भी अच्छा साहित्य पढ़ें और बच्चों को भी अच्छा साहित्य पढ़ने के लिए प्रेरित करें, चाहे वो बाल साहित्य हो, लोक साहित्य हो, सामाजिक व राष्ट्र सरोकार से जुड़ा कोई भी साहित्य आप पढ़ सकते हैं। और अंत में मेरी कविता पुस्तक नवल किरण से एक कविता आप सभी के लिए। शीर्षक है पुस्तक। जीवन का आधार, शब्दों का भंडार, वर्णमाला में पिरोया बचपन का संसार, माता पिता का दुलार, अक्षर ज्ञान है पुस्तक। अंधकार में लौ जलाकर, भटके को राह दिखाकर, ना बदले कुछ चाह दोस्ती ऐसी निभाए पुस्तक। ना कोई शिकवा ना शिकायत, ना कोई शिकवा ना शिकायत, हर पल हर कदम बस संग संग चल, पाठक वर्ग को अपना बनाए पुस्तक। मन में उनके गहरे भीतर उतर जाए पुस्तक। सोशल मीडिया के दौर में किसी बुक शेल्फ में सिमट धूल मिट्टी की परत से रोज़ बतिया वजूद की तलाश में, किसी युवा सोच में घुल जाने को आतुर पुस्तक। धन्यवाद।